हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं रमाकांत पटेल और आप देख रहे हैं SCIENCE ZONE ACADEMY Chhindwara। आज हम आपसे बात करने वाले हैं स्टूडेंट्स cuet 2025 के सिलेबस के बारे में। तो स्टूडेंट्स आप लोग जैसी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे cuet की, तो स्टूडेंट्स आप लोगों को, ठीक है, व्यवसाय अध्ययन जिसे स्टूडेंट्स हम लोग बिजनेस स्टडी के नाम से जानते हैं, उसका स्टूडेंट्स आप लोगों को यहाँ पर सिलेबस मिल जाएगा। आपको स्टूडेंट्स 50 क्वेश्चन पेपर में पूछे जाएंगे बिजनेस स्टडी के, जो भी आपके डोमेन सब्जेक्ट रहते हैं, तो 3 आपके डोमेन सब्जेक्ट रहते हैं, मतलब मेन सब्जेक्ट। और स्टूडेंट्स उनमें से आपको 50 में से केवल 40 क्वेश्चन सॉल्व करना होगा। एक सही क्वेश्चन करने पर आपको, ठीक है, 5 नंबर मिलेंगे और यदि आप एक क्वेश्चन गलत कर देते हैं तो आपका एक नंबर जो है वो डिडक्ट कर लिया जाएगा, काट लिया जाएगा। तो स्टूडेंट्स आइए सिलेबस आप लोगों को हिंदी इंग्लिश दोनों में यहाँ पर हमारे पास में है, दोनों को हम डिस्कस करते हैं। तो students principle and function of management आपसे पेपर में पूछा जाता है, मतलब unit number first nature and significance of management आपसे पूछा जाएगा, ठीक है, प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट आपसे आएगा, बिजनेस एनवायरनमेंट आपसे पूछा जाता है, प्लानिंग पर बेस्ड क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है, इसके बाद में आपका ऑर्गेनाइजिंग पर बेस्ड क्वेश्चन रहते हैं, स्टाफिंग पर बेस्ड क्वेश्चन रहेंगे। उसी को स्टूडेंट्स हिंदी में प्रबंधन के सिद्धांत और कार्य में प्रबंधन की प्रकृति और महत्व, ठीक है, प्रबंधन के सिद्धांत, ठीक है, व्यापारिक वातावरण, योजना और स्टूडेंट्स आयोजन, ये आप लोगों से पूछा जाता है। इसके बाद में स्टूडेंट्स स्टफिंग पर बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, इसके बाद में आपका डायरेक्टिंग पर बेस्ड क्वेश्चन रहेंगे आप लोगों के, कंट्रोलिंग पर बेस्ड क्वेश्चन रहेंगे, बिजनेस फाइनेंस एंड मार्केटिंग पर बेस्ड आपसे पेपर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बिजनेस फाइनेंस, ठीक है, फाइनेंशियल मार्केट, मार्केटिंग पर बेस्ड क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है, निर्देशन, नियंत्रण और व्यवसाय वित्त, ठीक है, आर्थिक बाजार, विपणन पर बेस्ड क्वेश्चन रहेंगे, फिर कंज्यूमर प्रोटेक्शन पर बेस, ठीक है, आप लोगों से इंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट पर बेस्ड क्वेश्चन रहेंगे। इसके बाद में स्टूडेंट्स आप लोगों को, ठीक है, उपभोक्ता संरक्षण और उद्यमिता विकास, तो स्टूडेंट्स ये आप लोगों का टोटल सिलेबस होने वाला है cuet 2025 के लिए। तो यदि स्टूडेंट्स आप, ठीक है, cuet 2025 Exam की तैयारी कर रहे हैं तो स्टूडेंट्स आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको cuet Exam से रिलेटेड सारी जानकारी मिल सके, कब पेपर होने वाले हैं, एप्लीकेशन फॉर्म कब आएंगे, कौन-कौन से कॉलेज आप लोगों के लिए बेस्ट रहने वाले हैं, क्या कट ऑफ होगा, ठीक है, सारी जानकारी आप लोगों को cuet की हमारे चैनल के माध्यम से सबसे पहले मिलती रहेगी। Bye bye and take care.